भारत मना रहा है आज़ादी के 75 साल। आप सभी को आज़ादी मुबारक, सभी को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। 75 सालों में बहुत कुछ बदला है इस देश में। नई नई ऊंचाइयाँ छुई हैं भारत ने हर क्षेत्र में। खेल जगत भी उनमें से एक है। खेल जगत में भारत ने नए नए कीर्तिमान पाए हैं और आज तक भारत इतिहास को रचे जा रहा है, या यूँ कहें रीराइट कर रहा है हिस्ट्री को भारत। जब बात आती है स्पोर्ट्स की तो कई ऐसे मोमेंट्स रहे हैं जब भारत जो है एकजुट होकर सलाम करता आया है अपने तमाम स्पोर्टिंग हीरोज को। उन्नीस को भारत में, भारत को मिली थी आज़ादी, उसके बाद अगले ही साल भारत को मिला था ओलंपिक का गोल्ड मेडल। लंदन में हुए ओलंपिक गेम्स में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने इतिहास रचा, जिस ब्रिटेन ने देश पर सालों साल राज किया, टीम इंडिया ने उसी ब्रिटेन को उसी के घर में हराकर ऐतिहासिक स्वर्ण पदक जीत लिया। भारत ने 1948 ओलंपिक में पहला स्वर्ण पदक जीता था। भारत ने ब्रिटेन को चार शून्य से हराया था और ये कोई वन ऑफ विक्ट्री नहीं थी। भारत ने इसके बाद भी गोल्ड जीतने का जो सिलसिला था वो कायम रखा। भारत ने उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ चौंसठ और 1980 में हॉकी में गोल्ड मेडल जीता। 1964 के टोक्यो ओलंपिक के बाद भारतीय हॉकी का पतन शुरू हो गया और वो उसके बाद किसी तरह मॉस्को ओलंपिक में ही गोल्ड मेडल हासिल कर सकी। हालिया प्रदर्शन अगर आप देखें हॉकी में भारत का तो काफ़ी ज़्यादा उम्मीद जागी है, एक रिवाइवल देखा जा रहा है हॉकी में। अगर आप टोक्यो की बात करें, पिछले साल हमने देखा किस तरह से इकतालीस साल बाद पुरुष टीम ने मेडल जीता है olympics में। साथ ही साथ महिला टीम ने भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया। ऑस्ट्रेलिया को जिस तरह से हराया वो अपने आप में एक इतिहास था। ब्रॉन्ज मेडल से चूक गई थी भारतीय महिला की जो टीम थी, लेकिन आप अगर आप बात करें अभी जो cwg गेम्स हुए हैं भी, वहाँ पर भी भारतीय भारत परफॉर्मेंस में काफ़ी ज़्यादा आगे रहा। पुरुष की टीम फाइनल तक पहुंची और भारतीय महिला की जो टीम थी वो सेमीफाइनल्स तक पहुंची। सेमीफाइनल्स हार के फिर ब्रॉन्ज मेडल मैच में भी वो काफ़ी ज़्यादा लड़ी, हालांकि वो जीत नहीं पाई, लेकिन जो परफॉर्मेंस है वो अपने आप में शानदार रही है। olympics में सिर्फ हॉकी ही नहीं, athletics में भी भारत ने पूरी दुनिया में नाम किया। milkha singh, फ्लाइंग सिख जिन्हें कहते हैं, शून्य दशमलव एक सेकंड से वो पदक से चूक गए थे। 400 मीटर की रेस थी। milkha singh एक प्रबल दावेदार थे मेडल केस में और 250 मीटर तक वो आगे ही थे, लेकिन उसके बाद वो जो उनकी गति थी वो धीमी हो गई और जो उनके विपक्षी थे वो आगे निकल गए और महज 0.1 सेकंड से वो चूक गए। milkha singh इतिहास रचते रचते रह गए, वो चौथे स्थान पर रहे, लेकिन वो भले ही पदक से चूके हों, उन्होंने इस खेल के प्रति लाखों लोगों को प्रेरित किया। उसके बाद athletics में कई खिलाड़ियों ने देश का नाम रोशन किया। पीटी उषा को 1986 में एशियन गेम्स में चार गोल्ड मेडल मिले। साल 2000 में सिडनी में कर्णम मलेश्वरी ने ओलंपिक मेडल जीता। वो ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी। उसके बाद अंजू बॉबी जॉर्ज को लॉन्ग जंप में कांस्य पदक मिला 2003 वर्ल्ड चैंपियनशिप में। तो ये है वो आइकॉन्स जिसको देखकर तमाम युवा इंस्पायर हुए और आज जो है भारत काफ़ी आगे चला गया है। लेकिन बाकी खेलों की हम बात करेंगे, लेकिन सबसे बड़ा गेम जिसे हम कहते हैं, जो कि रिलीजन माना जाता है भारत में, वो है cricket. एक तरह से कह सकते हैं कि cricket विरासत में मिली आज़ादी के वक्त, लेकिन भारत का जो वर्चस्व है cricket में, वो शायद ही पिचहत्तर साल पहले किसी ने सोचा होगा। cricket में भारत आज महाशक्ति है। जब आज़ाद हुआ था भारत, तब cricket का इतना बोलबाला नहीं था, लेकिन धीरे धीरे भारत इस खेल में अपनी पैठ बनाता चला गया। एक तरह से कह सकते हैं कि cricket में भारत के दबदबे की नींव उन्नीस सौ तिरासी विश्व कप ने रख दी थी, जहाँ कमजोर समझी जाने वाली भारतीय टीम ने कपिल देव की कप्तानी में वेस्ट इंडीज को हराकर ट्रॉफी पर कब्जा किया था। इसके बाद 28 साल तक भारत वर्ल्ड कप तो नहीं जीता, लेकिन इस दौरान भारतीय cricket ने नई ऊंचाइयों को छुआ। इस दौर में भारतीय cricket नियंत्रण बोर्ड यानी बीसीसीआई की आर्थिक स्थिति में सुधार हुआ। उसका वर्ल्ड cricket पर दबदबा दिखना शुरू हो चुका। उसका वर्ल्ड cricket में दबदबा दिखने लगा था। सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, अनिल कुंबले, वीरेंद्र सहवाग, सौरव गांगुली जैसे दिग्गज खिलाड़ी इंटरनेशनल cricket में चमकने लगे। सौरव गांगुली की कप्तानी में भारतीय टीम विदेशी जमीन पर लड़ना सीख चुकी थी और बेखौफ होकर cricket खेलने लगी। सौरव गांगुली कप्तानी में भारत फाइनल जरूर पहुँचा था 2003 के वर्ल्ड कप में, हालाँकि वो जीत नहीं पाए। इसके बाद राहुल द्रविड़ भी कप्तान बने, अनिल कुंबले भी बने, लेकिन जब एम एस धोनी का दौर शुरू हुआ तब देखना पड़ा भारत को 28 साल बाद एक और वर्ल्ड कप। एक और वर्ल्ड कप मिला 2007 में, पहला टी ट्वेंटी विश्व कप तो मिला और साथ ही साथ जो वनडे वर्ल्ड कप का सपना था वो भारत को 2011 में पूरा होते देखने को मिला। दो मौकों पर भारत ने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी भी अपने नाम की है। इंडियन प्रीमियर लीग आज cricket ही नहीं, दुनिया की सबसे बड़ी स्पोर्ट्स लीग्स में से एक है। आईपीएल के जरिए देसी विदेशी खिलाड़ियों पर शोहरत के साथ ही साथ पैसों की भी खूब बरसात होती है और हर अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी आईपीएल में खेलना चाहता है। तो ये तो बात रही cricket की, लेकिन रेसलिंग और बॉक्सिंग में भारत का दबदबा कई बार देखा गया है और आज तक देखा जा रहा है। और आज़ादी के बाद ही भारत को एक रेसलिंग में ओलंपिक मेडल मिल गया था। आज़ादी के बाद भारत को पहला व्यक्तिगत मेडल कुश्ती में ही हासिल हुआ था, जब साल उन्नीस सौ बावन के ओलंपिक में केडी जाधव ब्रॉन्ज जीतने में सफल हुए थे। हालाँकि उसके बाद भारत कॉमनवेल्थ गेम्स और एशियन गेम्स में शानदार प्रदर्शन के बावजूद ओलंपिक में कई सालों तक मेडल्स नहीं जीत पाया था। सुशील कुमार ने 2008 में जब बीजिंग ओलंपिक में ब्रॉन्ज जीता, उसके बाद कुश्ती में जैसे एक नई क्रांति आ गई। उसके बाद ऐसा कोई ओलंपिक नहीं आया जहाँ भारत को कुश्ती में पदक नहीं मिला हो। आने वाले पेरिस ओलंपिक में भारतीय खिलाड़ी अगर कुश्ती में 5 से 6 मेडल जीत लें तो कोई हैरानी की बात नहीं होगी।
रेसलिंग के बाद मुक्केबाजी में, बॉक्सिंग में भी भारत ने शानदार प्रदर्शन किया है। विजेंदर सिंह, मैरी कॉम और भारतीय महिला बॉक्सर्स में से अब तो आप निखत जरीन को देख रहे हैं बतौर वर्ल्ड चैंपियन भी। olympics में भारत ने काफ़ी मेडल्स जीते हैं बॉक्सिंग में। 2008 में विजेंदर सिंह और 2012 में एमसी मैरी कॉम ने ओलंपिक में मेडल जीतकर ये बताया था कि भारत बॉक्सिंग में आने वाले सालों में सुपर पावर बनने जा रहा है। पिछले साल टोक्यो ओलंपिक में लवलीना बोरगोहेन ने कांस्य जीतकर ये साबित किया था कि बॉक्सिंग में प्रतिभाशाली खिलाड़ियों की कमी नहीं है। निखत जरीन, अमित पंघाल जैसे खिलाड़ी जिस तरह का प्रदर्शन कर रहे हैं, उससे भारत का भविष्य बॉक्सिंग में काफी उज्जवल दिखता है। बैडमिंटन, शूटिंग और वेट लिफ्टिंग में भी भारत का दबदबा देखा जा रहा है और एक वक्त था जब चीन जो है वो ज़्यादातर इसमें डोमिनेट करता था इन तमाम खेलों में, लेकिन अब भारत ने भी कई चैंपियंस प्रोड्यूस किए हैं इन खेलों में। प्रकाश पादुकोण और पुलेला गोपीचंद ने ऑल इंडिया चैंपियनशिप जीतकर जो शुरुआत की थी, उसे पीवी सिंधु, किदाम्बी श्रीकांत, लक्ष्य सेन, सात्विक चिराग और साइना नेहवाल जैसे प्लेयर्स ने आगे बढ़ाया है। साइना ने लंदन ओलंपिक में ब्रॉन्ज जीता था, वहीं सिंधु ने रियो olympics में सिल्वर और टोक्यो olympics में ब्रॉन्ज जीता था। यही नहीं, पीवी सिंधु एक मौके पर वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतने में भी कामयाब रही थी। थॉमस कप में भी भारत की पुरुष टीम ने पहली बार गोल्ड जीतकर इतिहास रचा है। वेट लिफ्टिंग में भी भारत अब कमाल दिखा रहा है। साल 2000 में कर्णम मलेश्वरी ने सिडनी olympics में ब्रॉन्ज मेडल जीता था। 21 साल बाद टोक्यो olympics में मीराबाई चानू ने सिल्वर मेडल जीतकर इस इवेंट में भारत को दूसरा मेडल दिलाया। अगर आप कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें, हालिया जो आप प्रदर्शन की बात करें तो 10 मेडल आ चुके हैं वेट लिफ्टिंग की जहां तक बात है। जेरमी लालरिनुंगा और अचिंता शूली जैसे तमाम यंग वेट लिफ्टर्स हैं जिन्होंने भारत के लिए मेडल्स जीते हैं। शूटिंग की बात की जाए तो राज्यवर्धन सिंह राठौर ने 2004 के ओलंपिक में सिल्वर जीतकर शूटिंग में भारत को नई पहचान दिलाई। 2008 में अभिनव बिंद्रा ने इसी खेल के जरिए ओलंपिक में भारत को व्यक्तिगत स्पर्धा का यानी कि इंडिविजुअल पहला गोल्ड मेडल दिलाया था। इसके बाद लंदन olympics में विजय कुमार और गगन नारंग ने मेडल जीते। हालांकि रियो और टोक्यो ओलंपिक में भारत निशानेबाजी में कोई मेडल नहीं जीत पाया था। और पिछले साल ही एक ऐसा सपना पूरा हुआ भारत का olympics में जो जिसका जो इंतजार था वो बहुत सालों से था। आज़ादी से पहले एक मेडल ज़रूर मिला था भारत को, लेकिन आज़ाद भारत की बात करें तो पहला gold medal, individual gold medal athletics में भारत को दिलाया neeraj chopra ने। टोक्यो olympics का वो लम्हा कोई नहीं भूल सकता जब तिरंगा ऊपर जा रहा था और राष्ट्रगान चल रहा था और neeraj chopra के गले में था वो गोल्ड मेडल। जैवलिन थ्रो में जब जीता neeraj chopra ने वो मेडल तो पूरा देश जो था वो भावुक हो चुका था। neeraj chopra आज भी एक यूथ आइकॉन है और अभी भी तमाम टूर्नामेंट्स में खूब प्रभाव डाल रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली cwg में वो शामिल नहीं हो पाए, वो खेल नहीं पाए क्योंकि उन्हें इंजरी हुई थी। neeraj chopra के बाद से उम्मीद जाग गई है कि आने वाले सालों में भारत athletics में और भी अच्छा प्रदर्शन करने में कामयाब रहेगा। लेकिन neeraj chopra ही नहीं, अभी जो cwg हुआ है उसमें आप देख सकते हैं ट्रिपल जंप, हाई जंप और लॉन्ग जंप में भारत को मेडल्स मिले हैं वो अपने आप में ऐतिहासिक रहा है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि भारत सिर्फ cricket में ही नहीं, तमाम और खेलों में जो है वो आगे बढ़ता जा रहा है और हम सबको जो है मिलकर, सिर्फ क्रिकेटर्स ही नहीं, तमाम जितने भी छोटे-छोटे शहरों से या छोटे-छोटे गांव से जो निकलकर खिलाड़ी आ रहे हैं, हर क्षेत्र में, हर खेल में उन सब का प्रोत्साहन बढ़ाना चाहिए और देश को सिर्फ एक क्रिकेटिंग नेशन ही नहीं, एक बहुत ही मजबूत स्पोर्टिंग नेशन बनकर आगे बढ़ना चाहिए।